स्टूडेंट्स ऑफ क्लास सेकंड बच्चों आज हम करेंगे Bhasha Mani से पाठ चार, हठी कछुआ। हठी हठी का मीन्स क्या होता है बच्चों? जिद्दी। जिद्दी कछुआ। ये कहानी एक जिद्दी कछुए के बारे में है, जिसने एक बहुत बड़ी जिद की, जिस जिद के कारण उसे बहुत बड़ी समस्या का सामना करना पड़ा। तो बच्चों, आपको पता भी है कि जिद करना और एक ऐसी जिद जिसके कारण हमें नुकसान हो, उसके कारण हमें बुरे परिणाम ही भुगतने पड़ते हैं। तो हम कहानी के माध्यम से जानते हैं कि कछुआ, कछुए ने कैसी जिद की और उसका उसे क्या सामना करना पड़ा। हट करना अच्छा नहीं होता। आओ पाठ पढ़कर देखें कि हट कछुए ने क्या किया। हट मतलब जिद। एक समय की बात है, एक तालाब में कछुआ रहता था। जब भी वह पक्षियों को आकाश में उड़ते हुए देखता तो मन ही मन सोचता, काश मैं भी इनकी तरह उड़ पाता। ये सोचकर वह उदास हो जाता था कि उसके पास तो पंख ही नहीं है। तो कछुआ कहाँ रहता था बच्चों? तालाब में। और उसके मन की इच्छा क्या थी कि वो भी आकाश में उड़ पाए, लेकिन ना उड़ पाने के कारण वो उदास हो जाता था, क्योंकि उसके पंख नहीं थे, वो उड़ नहीं सकता था। तालाब के निकट पेड़ पर चील रहती थी। चील कछुए की बहुत अच्छी मित्र थी। मित्र दोस्त। कछुए ने चील से कहा, तुम्हारे तो बहुत मज़े हैं, ईश्वर ने तुम्हें उड़ने के लिए पंख दिए हैं, तुम कितने मज़े से आकाश में उड़ती हो। आकाश आसमान में दूर दूर की सैर कर आती हो। मैं तो यहीं तालाब में पड़ा रहता हूँ, तालाब जलाशय। मैं भी आकाश में उड़ना चाहता हूँ। चील ने कहा, यह तो बहुत कठिन है। कठिन मतलब मुश्किल। तो आपको पता चला इसमें पहरे में कि कछुए की मित्र कौन थी? चील। तो चील आकाश में जब घूमती थी, दूर दूर की सैर करती थी, तो कछुए को भी अच्छा लगता था कि मैं भी वहाँ पे सैर करके आऊँ ऊपर आकाश की। तो वो उसे कहता था कि मेरा भी आकाश में उड़ने को मन करता है, लेकिन चील ने उसे कहा कि ये आपके लिए बहुत कठिन है, क्योंकि एक अच्छा मित्र हमें एक अच्छी सलाह ही देता है। अब जब भी कछुआ चील से मिलता, उसके सामने अपने उड़ने की इच्छा को प्रकट करता। कछुआ हठी स्वभाव का था, जिद्दी स्वभाव, जिद्दी नेचर का था। तो चील जो थी उसके मित्र, उसने सोचा कि मुझे इसकी जिद को पूरा करना चाहिए, क्योंकि एक अच्छा मित्र सुख दुख में हमारा साथ भी देता है। उसकी हट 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 क्या होती है? जिद। हठी, जिद्दी और हट, जिद। उसकी हट देखकर एक दिन चील ने कछुए से कहा, कल मैं तुम्हें आकाश की सैर करवाऊंगी, तुम तैयार रहना। कछुआ रात भर सोया ही नहीं, बस सुबह का इंतजार करता रहा। इंतजार, प्रतीक्षा। सुबह होते ही चील आई और कछुए से कहा, मैं तुम्हें अपने पंजों में दबाकर उड़ूंगी, क्या तुम तैयार हो? कछुए ने खुशी से गर्दन हिलाई और कहा, मैं तैयार हूँ।
तो उसकी मित्र चील ने सोचा कि मैं अपने दोस्त को आकाश की सैर अपने पंजों के माध्यम से करवा देती हूँ। तो कछुए को ये सुनकर रात भर नींद भी नहीं आई। अब चील ने कछुए को अपने पंजों में दबाया और आकाश में उड़ने लगी। कछुए को आकाश की सैर करने में बहुत आनंद आ रहा था, आनंद, मज़ा। तभी कछुए के मन में एक और इच्छा उठी कि जैसे ही वह पानी में तैरता है, उसी तरह आकाश में भी तैरे। आपको पता है कि कछुआ पानी में तैरता है तो उसी, उसको आकाश में जाकर भी यही बात सूझी कि मैं आकाश में भी तैरूं। कछुए ने चील से कहा, मुझे उड़ने में बहुत आनंद आ रहा है, मुझे छोड़ दो, मैं आकाश में तैरना चाहता हूँ। तो ये तो संभव नहीं था, आकाश में तैर नहीं सकते हैं, आकाश में तो उड़ सकते हैं। चील ने उसे बहुत समझाया कि ऐसा करना ठीक नहीं है। कछुआ हट करता रहा और कहता रहा, मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो। चील ने अपने पंजों की पकड़ ढीली करके उसे छोड़ दिया, क्योंकि उसने उसे अपने मित्र को बहुत मजबूर कर दिया। तो अंत में चील को क्या करना पड़ा? अपने पंजों को ढीला करना पड़ा और उसे छोड़ दे, छोड़ देना पड़ा। कछुए ने खूब हाथ पैर मारकर तैरना चाहा, पर तैर ना सका, क्योंकि आकाश में तो तैर नहीं सकते। वह आसमान से आकर धरती पर गिर पड़ा और बुरी तरह से घायल हो गया। घायल जख्मी मतलब चोट लगना। उसे अपनी हट का, अपनी जिद का बुरा फल भुगतना पड़ा। तो बच्चों, कहानी में देखो, आपने देखा कि कछुए ने कैसी जिद की और जिस जिद के कारण उसे बहुत नुकसान हुआ, उसे खूब चोट लगी। तो ऐसे ही बच्चों, जब हमें कोई हमारा अच्छा मित्र हमें कुछ सलाह देता है जो हमारे लिए फ़ायदेमंद हो तो हमें उसे उसकी सलाह को मानना चाहिए और ऐसा कार्य, ऐसी जिद नहीं करनी चाहिए जिसके कारण हमें नुकसान हो। तो ऐसे ही हमें अपने माता पिता की भी बातों का कहना मानना चाहिए, क्योंकि कई बार हमारी जिद हमारी समस्या को और भी बढ़ा देती है। तो बच्चों, आज आपको, आज आपका ये होमवर्क है, आपको इसकी अच्छे से रीडिंग करनी है, इस पार्ट को अच्छे से पढ़ना है। ये आपका आज का होमवर्क है। और बच्चों, ये आपका अभ्यास है। भाग दो, तीन, रिक्त स्थान, भाषा ज्ञान, ये बैक एक्सरसाइज है आपकी पार्ट चार की, आपको रीडिंग करनी है और ये बैक एक्सरसाइज सॉल्व करने की कोशिश करनी है। कल मैं आपको इसका सोल्यूशन दूंगी। Thank you, have a nice.